Hello welcome back, this is Rajkamal. Hello guys, short series के अंदर आज फिर से मैं इलेक्ट्रिकल मशीन के क्वेश्चंस ले रहा हूं और ये भी होंगे न्यूमेरिकल्स और इससे भी कुछ कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेगा जो कि आपके थ्योरी में भी काफ़ी हेल्प करेगा। तो आइए सर आज के क्वेश्चंस क्या कह रहे हैं, पहले इन क्वेश्चंस को देखते हैं। कहता है 50 hertz three hertz three phase induction motor has a full load speed of 1440 RPM, the number of poles in the motor is. इस मोटर के अंदर नंबर ऑफ पोल्स कितने होंगे? अब को पहले क्वेश्चंस को समझिए बारीकी से, फिर अपन डिस्कस करेंगे। एक मशीन है जिसमें क्या है, 50 हर्ट्ज सप्लाई दी गई है, कोई बात नहीं, लेकिन इसके साथ साथ थ्री फेज सप्लाई है, ठीक है। Induction motor full load speed, यानी फुल लोड स्पीड किसका है, ये हमेशा आपका जो स्पीड होगा मोटर इंडक्शन मशीन का, अगर कभी स्पीड दिया जाएगा इसका मतलब आपको समझना है रोटर की स्पीड है, कितना है सर, 1440 आरपीएम, ये रोटर की स्पीड है। ओके, रोटर की स्पीड है। तो आपसे पूछा जाएगा कि पोल्स बताइए सर, तो एक रफ डाटा से हमेशा दिमाग में लगाइएगा, एक रफ डाटा आप हमेशा अपने दिमाग में लेंगे क्या कि अगर कोई मशीन होगा, अगर कोई मशीन होगा तो इस मशीन के अंदर ध्यान समझिएगा, इस मशीन के अंदर सर एक चीज तो आपको कॉन्सेप्ट से पता ही होता है कि रोटर की स्पीड हमेशा आपकी सिंक्रोनस स्पीड से पीछे चलता है। रोटर की स्पीड हमेशा सिंक्रोनस, ये रोटर की स्पीड का रेफरेंस है तो ये सिंक्रोनस स्पीड इससे आगे है। ओके, सो अगर ये कोई इंडक्शन मोटर है, इसका मतलब एनएस हमेशा किससे बराबर होगा, बड़ा होगा एनआर से। अगर ये बराबर हो जाए तो एनएस एनआर को फॉलो किया, that's why it's is synchronous machine ना। अगर कोई मशीन, अगर कोई मशीन आपका एनएस एनआर को फॉलो कर ले सर, एनएस एनआर को फॉलो कर ले, that is synchronise हो गया, that's synchronous machine. Okay, लेकिन ये पीछे चलता है, एनआर हमेशा पीछे चलता है। इसका मतलब एक रफ डाटा में बताऊं कि अगर आपका एनआर इतना है सर, अगर एनआर इतना है तो जरूर इनसे आगे क्या होगा एनएस, और जब ये 14 से 40 है तो लगभग लगभग ये लगा लो कि 1500 आरपीएम किसका होगा सर, 1500 आरपीएम किसका होगा, एनएस का होगा। एनएस का कितना, 1500 आरपीएम। लेकिन मैं चाहूंगा नियर बाय अपने डाटा से जाऊं तो पोल की वैल्यू पर कैलकुलेट करूंगा। एनएस इक्वल टू फॉर्मूला होगा 120 एफ अपॉन पी। अब यहां देखिए एनएस कितना हो, आपको एक चीज तय करना है कि एनएस कितना होगा। एनएस लगभग एनआर के करीब होता है, इससे आगे होगा, ओके, लगभग इससे आगे होगा थोड़ा सा। सो एनआर को एनएस ऐसा पुट करना है, पी का वैल्यू ऐसे पुट करना है कि जो इससे थोड़ा ज्यादा हो। इसका मतलब 120 एफ मतलब 50 हर्ट्ज ओके, पोल का ऐसा क्या वैल्यू रखोगे, पोल का ऐसा क्या वैल्यू रखोगे कि ये लगभग 1500 या 1440 से थोड़ा बड़ा हो जाए। अब ये 1440 से बड़ा होने का मतलब ये नहीं है कि 3000 पे पहुंचा दे, ऐसा कोई इंडक्शन मोटर होगा ही नहीं। वो हमेशा स्लिप का वैल्यू उतना एडजस्ट करता है कि आपका एनएस थोड़ा आगे गया तो एनआर हमेशा उसके पीछे पीछे जाएगा, तब ये इंडक्शन मोशन मोटर को फॉलो करता है। ओके, नाउ यहां मैं बात कर लूं, अगर इसकी बात करूं तो अगर पोलों की संख्या सर आप ले लेट्स एग्जाम्पल कि 4 रख लो, लेट्स एग्जाम्पल 4, तो आपकी कितने हो गए तीन पचे पंद्रह सौ, कितना हुआ आरपीएम सर देखिए तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल के तौर पे थ्री जीरो पाँच तिया पंद्रह सौ, बिल्कुल ये सूट कर जा रहा है, ये बिल्कुल सर सूट कर जा रहा है। अगर आप दो रखते, अगर ये 1500 आरपीएम एकदम सही है जो कि 1440 है, तो ये 1500 आरपीएम पे चल रहा होगा, ये 1500 आरपीएम पे चल रहा होगा। क्या सिंक्रोनस की फील्ड की स्पीड। अगर कोई कहता कि सर आपने अपने मन से 4 कैसे समझ लिए, आप अपने मन से कैसे 4, सर आप दो भी रख के देख लो, आप दो भी रख के देख लो, एनएस बराबर 120 एफ पचास बट दो रखोगे तो छः तीन हजार आरपीएम, ओके 3000 आरपीएम, इतना ज्यादा डिफरेंस सूट ही नहीं करता सर, इतना ज्यादा डिफरेंस सूट नहीं करता कि एनएस 3000 से चले और एनआर 1440 से चले, ये कभी संभव नहीं है। So this is not possible. तो कोई ये कहेगा सर ये पॉसिबल नहीं है, तो आप 6 लेके देख लो, 6 लेके देख लो, तो आप सर 6 भी लेके देख लो, कोई दिक्कत नहीं। 120 एफ, एक बार 120 एफ बटा पी छः दूनी बारह हजार आरपीएम। क्या ऐसा हो सकता है कि एनआर चले, एनआर चले 1440 से और एनएस ही पिछड़ जाए? ये हजार आरपीएम, ये तो मोटर इंडक्शन मोटर को फॉलो करेगा ही नहीं, इंडक्शन मोटर को फॉलो करेगा नहीं। दैट्स वाई, दैट्स वाई आपको टोटल नंबर ऑफ पोल जो होंगे इस मशीन के लिए कितने होंगे सर? 4। अगर ये मशीन 1440 के आरपीएम से चल रहा है और इसको सप्लाई सर 50 हर्ट्ज में मिल रहा है, 3 फेज का मशीन है, तो श्योर इस मशीन में पोलों की संख्या होगी कितनी सर? पोल की कितनी संख्या होगी? 4। पोल की कितनी संख्या होगी? पोल। अब बहुत बच्चे, अगर ये मैं फिगर दिखाया हूं, अब कॉन्सेप्ट सीखिए सर, अगर ये फिगर दिखाया होती है कैसा रोटर है हमारा, केज टाइप का रोटर है। कैसा रोटर है सर? केज टाइप का। अगर इसमें दिया भी कोई बात नहीं, इसमें केज टाइप का नहीं दिया, पर मैं एक बात बताता हूं, मैंने जो फिगर लिया ये कैसा है? केज टाइप का। तो आप कोई मुझे ये बताएगा सर केज टाइप में रोटर क्या पोल डिजाइन अपन करते हैं? केज टाइप में क्या अपन रोटर पे पोल डिजाइन करते हैं? नहीं, केज टाइप के रोटर में हमेशा ध्यान दें सर, केज टाइप के रोटर में आपके कौन से पोल होते हैं सर? इंड्यूस्ड पोल। क्या होते हैं सर? इंड्यूस्ड पोल। क्या होते हैं सर? तो इंड्यूस्ड, तो कोई कहेगा सर 4 8 10 कुछ भी इंड्यूस्ड हो सकता है। जी नहीं, जितने नंबर ऑफ पोल्स, ध्यान रखें सर, जितने नंबर ऑफ पोल्स आपने स्टेटर पोल पे डिजाइन किया है, स्टेटर पोल पे डिजाइन किया है, जितने नंबर्स ऑफ पोल्स आपने स्टेटर पे डिजाइन किया है, इंड्यूस्ड हमेशा उसी पे होगा, इंड्यूस्ड हमेशा उसी पे होगा। सो, आपने एक मेथड देखा होगा स्पीड कंट्रोल मेथड में पोल चेंजिंग मेथड। कैसा मेथड? Pole changing method. तो स्टेटर के सिर्फ पोल चेंज करने से रोटर का पोल चेंज हो जाता है। इसका रीजन ये है कि इस पे पोल पहले से प्री डिफाइंड नहीं होते, इस पे अपन डिजाइन नहीं करते। आप अगर अपने स्टेटर के पोल कनेक्शंस के थ्रू चेंज कर दिए तो रोटर पे इंड्यूस्ड पोल ऑटोमेटिक चेंज होता है। So speed pole changing method only suitable for cage type of rotor. Pole changing method is only suitable for cage type rotor. ये कभी भी वॉन्ड टाइप रोटर के लिए वैलिड नहीं होता। क्यों? क्योंकि वोंड टाइप रोटर में स्टेटर पे पोल और रोटर पे पोल दोनों आप डिजाइन करते हो। अगर स्टेटर कनेक्शंस के थ्रू स्टेटर का पोल आपने चेंज भी कर दिया तो रोटर का पोल चेंज नहीं होगा। दैट्स वाई वोंड टाइप के रोटर पर कभी भी आपका मशीन जो है वो pole changing method control applicable नहीं होता। यानी स्पीड को अगर कंट्रोल करना है by using pole changing method, you should try always for squirrel cage motor, not wound rotor. Okay, तो मैं उम्मीद करता हूं ये भी जानकारी आपके लिए कुछ बेहतर रही होंगी, जिससे आपको कुछ बेहतर आइडिया लगा होगा। सर हम कोशिश करते हैं कि आपको एकदम चीजों से इतना लिंक करा दूं कि चीजें आपके लिए बिल्कुल आसान होती चली जाए, और आसान करने का पूरी जिम्मेवारी मैंने उठाया हुआ है। पूरा मशीन का सीरीज चल रहा है अभी सर। ये मशीन के सीरीज आपसे, ये मैं जो सीरीज चल रहा है पूरे, मेरी पूरी कोशिश है कि 1 से 50 सीरीज तक जो इसके क्वेश्चन चलेंगे वो सिर्फ और सिर्फ मशीन के होंगे, वो सिर्फ और सिर्फ मशीन के होंगे, इलेक्ट्रिकल मशीन। देन सीरीज चलेगा नेटवर्क का, बेसिक इलेक्ट्रिकल का, पावर सिस्टम का और मेजरमेंट का, और इस तरीके से सीरीज लगातार चलते रहेंगे। आप लोग को सर किसी तरह की प्रॉब्लम हो तो नीचे दिए गए जो स्क्रॉल चल रहे हैं इस पे कांटेक्ट कर सकते हो। इंजीनियर्स प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म के ऐप को डाउनलोड करके इसको और बेहतर तरीके से एंजॉय कर सकते हो। आज के लिए इतना ही, बेस्ट ऑफ लक।